नमस्ते दोस्तों, और आज मैंने फ़्लिपकार्ट से कुछ मंगवाया था तो जो आज डिलीवर हुआ है, मैंने दो दिन पहले इसको बुक किया था तो ये आज मुझे रिसीव हुआ है। तो आइए खोल के देखते हैं कि इसमें मैंने क्या मंगवाया है। आप गैस कीजिए जल्दी जल्दी कि इसमें क्या हो सकता है। तो इसको, इसकी पैकिंग बड़ी हार्ड थी और जो थी कैंची है ना, जो बच्चों के हाथ जब कैंची लग जाती है ना तो वो कुछ नहीं काट पाती। तो यही कैंची का मेरी का हाल है। कैंची मेरी काट नहीं रही है बिल्कुल भी, मेरी नहीं है कैंची नहीं है, बल्कि ये बच्चों की कैंची है। जो भी कैंची उनके हाथ लग जाती है उसी को ही वो अपना और आपको दिख गया होगा। देखिए प्रिंट पे छपा हुआ है, डब्बे पे प्रिंट है जो आ, इसमें है स्टेन स्टील लंच बॉक्स। तो फ्रेंड्स मैंने काफ़ी मार्केट्स में जाके बहुत ही ज़्यादा पूछा भी था दुकानों पे, शोरूम्स में जाके, मॉल्स में जाके, लेकिन मुझे है ना इस टाइप का टिफ़िन मुझे लंच बॉक्स मुझे नहीं मिला। मेरी बेटी लास्ट ईयर से ही बोल रही थी कोरोना के बाद से, जब से स्कूल स्टार्ट हुए थे दो हज़ार बाईस के अप्रैल में ही बोल रही थी कि मम्मा मेरी क्लास में बच्चे ऐसा टिफ़िन लेके आते हैं, मुझे भी चाहिए, मुझे भी चाहिए नहीं, मुझे भी ऐसा ऐसे लेके आते हैं। वो सिर्फ मुझे बताती थी, वो डिमांड नहीं करती थी। लेकिन माँ हूँ, मम्मी होने के नाते मुझे समझना चाहिए कि मेरी बेटी को भी चाहिए ऐसा लंच बॉक्स। तो मैंने ये लंच बॉक्स एक साल से मैं काफ़ी दुकानों पर घूमी, लेकिन इससे भी महंगे महंगे मुझे मिल गए, लेकिन इस टाइप का मुझे नहीं मिला। जो ऑफिस टाइप का होता है वो भी मुझे मिल गया था, थ्री पीसीस वाला मिल क्या गया, वही मिल रहा था, फिर वही लिया, ले, वो भी लेके गई थी एक दो महीने, फिर उसने छोड़ दिया उसको ले जाना, क्योंकि दही वगैरह सावन के टाइम में नहीं ले जाते, तो इसीलिए फिर वो घर में ही रखा रहता है। तो मैंने ये परसों बुक किया था, तो ये एक दिन गैप करके मेरे पास आ गया है। तो इसको मैंने ओपन कर लिया है। ये ऊपर की लीड है ये, और बहुत ही स्ट्रॉन्ग प्लास्टिक की है, एकदम ट्रांसपेरेंट है। और इसमें है जो एयर के लिए थोड़ा सा एक बटन सा दिया हुआ है, और ये है लिक्विड रखने के लिए, कोई भी दही रख लीजिए या आ, तरी वाली सब्जी होगी, वो बहुत काफ़ी एयर टाइट है। ये मुझसे तो खुल भी नहीं रहा, पता नहीं मेरी बेटी कैसे खोलेगी इसको भरे हुए को। और इसमें चार पार्टीशन है अलग अलग, किसी में हम रख सकते हैं, एक में हम रोटी रख सकते हैं, एक में हम सलाद रख सकते हैं, और एक में सूखी सब्जी। और नीचे का जो पार्ट है उसमें हाँ ये दो स्पून निकली आई हैं, इसमें एक है कांटा और एक है नॉर्मल चम्मच। और ये प्लास्टिक का कवर है इसका, लेकिन ये बहुत बढ़िया है, ये ना हम निकाल के अच्छे से इसको धो सकते हैं। और मैंने ये पन्नी के अंदर ही वापस रख दिए हैं। आ, क्योंकि अभी हमने वीडियो के लिए ओपन किया था तो अभी इसके पापा को भी दिखाना है तो हम वैसे के वैसा इसको रख रहे हैं।
ये निकल के धूप है, कोई दिक्कत नहीं होगी।
तो फ्रेंड्स देखिए काफ़ी अच्छा है, बाहर निकल के इसकी सफ़ाई हो जाती है, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से ड्राई भी हो जाता है, सूख भी जाता है।
मैंने इसको यहाँ पे ऐसे फिट होगा और फिर ऐसे और इसमें ऐसे बाहर
लीड इसकी दो होनी चाहिए थी, अगर बच्चा अगर डेस्क पे से गिरा दे या हमारे हाथ से ये क्रैक हो जाए या गर्म चीज़ के ऊपर रख जाए तो लीड ख़राब हो सकती है, तो उसके साथ पूरा टिफ़िन ही ख़राब हो सकता है।
और।
तो अब मैं लंच बॉक्स तैयार कर रही हूँ। ये अगले दिन की वीडियो है सुबह के टाइम। तो एक बॉक्स में मैंने सैलेड रख दिया है, खीरे के कट रख दिए हैं और जो टिफ़िन थी छोटी सी एयर टाइट, उसमें मैंने दही, जीरा पाउडर और हल्का सा नमक डाल दिया है और साथ में ही मैंने सूखी सब्जी, आलू और सैम की फली की सब्ज़ी बनाई थी वो रख दी है और साथ में दो रोटी घी लगी हुई रख दी है मैंने वो बटर पेपर में लपेट करके। तो जो टिफ़िन था उसकी मैंने लीड लगा दी है और ऊपर से जो पूरे टिफ़िन की लीड थी वो मैंने बंद कर दिया है। तो देखिए किस तरीके से टिफ़िन पूरा भरा हुआ किस तरीके से लग रहा है और इसमें अच्छे से ये पैक भी हो गया। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसी लगी प्लीज़ बताना ज़रूर। बाय बाय, टेक केयर, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में।